भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Batt Apne Desh Ki। और हर बार हम इस कार्यक्रम में नए नए मुद्दे उठाते हैं और नए नए चर्चा करते हैं और साथ ही साथ तमाम उन विषयों पर बात करते हैं जिन विषयों का जनता से सीधा जुड़ाव है और सीधा सरोकार है। क्योंकि अगर हम अपने देश की बात करेंगे तो देश की बात में उन्हीं मुद्दों को शामिल करते हैं जिन मुद्दों का पूरे देश से संबंध होता है। हम यहाँ पर किसी राज्य विशेष की, व्यक्ति विशेष की बात नहीं करते हैं, यहाँ हम बात करते हैं अपने देश की। तो आज Batt Apne Desh के जो मुद्दा है वो बहुत अहम है, क्योंकि इस मुद्दे के साथ हमारा जीवन का एक बहुत बड़ा चक्र जुड़ा हुआ है और वो चक्र है रूटीन, दिनचर्या, जरूरत, व्यवस्था। आज जो मुद्दा है वो मुद्दा है आपका बिजली का। बिजली बिजली की जरूरत तो हर जगह है। हालांकि जब पहले के समय की अगर हम बात करें, आज़ादी के पहले के समय की बात करें या सत्तर अस्सी के दशक की बात करें, तो बिजली का मुद्दा उतना बड़ा मुद्दा नहीं होता था, क्योंकि लोगों को पता था कि हमको इतने घंटे ही बिजली मिलनी है, इतने घंटे ही पानी आना है, और लोगों ने उसको अपनी दिनचर्या में शामिल कर लिया था और अभ्यस्त हो गए थे। पर जैसे जैसे चीज़ें बढ़ी, जैसे जैसे व्यवस्था बढ़ी और जैसे जैसे समय बढ़ा, उसके साथ साथ बिजली की जो मांग है वो बढ़ती चली गई। वो बिजली की मांग जो महज कभी 50 गीगावाट होती थी, वो आज मांग 207 210 गीगावाट पहुंच गई है। और ये मांग जो है वो ऐसे नहीं बढ़ी है, चीज़ें बढ़ी हैं, आबादी बढ़ी है, खर्च बढ़ा है। जहाँ पर कहीं पंखे चलते थे, पंखे में काम चल जाता था, संयुक्त परिवार की भावना होती थी, तो वहीं अब बिना एसी और कूलर के काम नहीं चलता है। और अगर जो परिवार है, और परिवार में भी सब अलग-अलग मंजिलों पर रहते हैं, अलग-अलग घर में रहते हैं, तो यहाँ पर जब घर होगा अलग, मंजिल अलग होगी, एरिया अलग होगा, तो निश्चित रूप से वहाँ पर बिजली की अलग ज़रूरत पड़ेगी और अलग ज़रूरत के चलते बिजली की मांग बढ़ेगी। और इसी के चलते लगातार देश में हम इस साल देख रहे हैं बिजली संकट आ चुका है और बिजली संकट से प्रचंड गर्मी के चलते त्राहिमाम त्राहिमाम हो रहा है। हो क्यों रहा है? क्योंकि इस बार की जो गर्मी की अगर हम बात करें तो इस बार की गर्मी जो बढ़ रही है वो 122 साल का रिकॉर्ड तोड़ दी है। यानी ऐसी गर्मी कभी अप्रैल में पड़ती ही नहीं थी। जिस गर्मी की इस समय शुरुआत हुई है, गर्मी लगातार पड़ रही है, वो 122 साल पहले पड़ी थी। यानी 122 साल में ऐसी गर्मी कभी नहीं पड़ी थी। और 122 साल यानी एक शताब्दी के बाद ऐसी गर्मी पड़ रही है। यानी ऐसी गर्मी की अगर हम बात करें तो ऐसी गर्मी आज से 122 साल पहले, यानी कि 1900 के लगभग, जब 1900 सन चल रही थी तब 1900 सन में ऐसी गर्मी पड़ी थी एक बार, लगातार की बात नहीं कहेंगे। तो यहाँ पर जो गर्मी है वो लगातार पड़ रही है, प्रचंड गर्मी पड़ रही है, जिसने दशकों पुराना, शताब्दी पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और इस गर्मी में जब बिजली नहीं आती है तो बड़ा ही कोलाहल का माहौल हो जाता है। जी हाँ, क्योंकि इस गर्मी में हमको पंखा भी चाहिए, लाइट भी चाहिए, रोशनी भी चाहिए और साथ ही साथ तमाम निजी ज़रूरतें भी इस गर्मी में केवल बिजली के माध्यम से ही पूरी हो सकती हैं। ठंडा पानी भी चाहिए, एसी भी चाहिए, कूलर भी चाहिए, पंखा भी चाहिए और साथ ही साथ औद्योगिक जो व्यवस्थाएं हैं उनको भी बिजली चाहिए। और यहाँ पर जो एक प्रकार से नोकझोंक का माहौल भी तैयार है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय बोलता है कि जो राज्य हैं वो उन्होंने कोयले को की जो आयात की व्यवस्था होती है वो लचर रही और इस कारण कोयला उनके तक पहुंचा नहीं और कोयले ना पहुंचने के कारण उनको बिजली संकट का सामना करना पड़ रहा है। तो वहीं जो राज्य हैं वो केंद्रीय ऊर्जा शक्ति मंत्रालय पर आरोप ये लगा रहे हैं कि महंगा कोयला और महंगी धुलाई के चलते इस बार कोयला नहीं समय पर पहुंचा है और कोयले की कमी के चलते बिजली की जो मांग है वो कम उत्पादन के हिसाब से हो पाई है और लगातार जो बिजली संकट है वो देश भर में छाया हुआ है। और ये बिजली संकट केवल हम एक राज्य की बात नहीं करेंगे, यहाँ पर अमूमन जितने बड़े राज्य हैं सभी जगह ये बिजली संकट है। चाहे दिल्ली की बात करें, चाहे हरियाणा की बात करें, चाहे मध्य प्रदेश की बात करें, चाहे पंजाब की बात करें, चाहे उत्तर प्रदेश की बात करें, सभी जगह यहाँ बिजली संकट है। हालांकि सरकार तमाम बिजली संकट की को कमी करने के, पूरी को करने के लिए प्रयास कर रही है और विकल्प ढूंढ रही है और साथ साथ कोशिश कर रही है कि सभी को बिजली मिले। पर यहाँ पर बिजली को देना भी अपने आप में बहुत बड़ा काम होता है, क्योंकि ये जो काम होता है ये संभव कर पाना बिना उत्पादन के संभव नहीं है। क्योंकि यहाँ पर अगर आपको बिजली की कमी को पूरा करना है तो आपको उसका उत्पादन करना पड़ेगा, यहाँ और कोई विकल्प नहीं है। अगर कोयला नहीं होगा तो विकल्प आपके सारे धरे के धरे रह जाएंगे और आप जब तक उत्पादन नहीं करेंगे तब तक बिजली की कमी को पूरा नहीं कर सकेंगे। बिजली की जो मांग है वो पूरी करनी पड़ेगी। अगर हम आज के आंकड़े बात करें, वैसे अगर हम देश की बात करें तो देश में लगभग लगभग 180 से 200 गीगा वाट बिजली की जरूरत होती है प्रतिदिन के हिसाब से बता रहा हूं आपको। और मैंने आपको 180 से 200 इतनी बताया क्योंकि ये मांग समय अनुसार कम और ज्यादा होती रहती है। कम कब होती है? जब सर्दी का मौसम होता है तो अमूमन ये मांग कम होती है, क्योंकि सर्दी में एसी, पंखा, कूलर कम चलते हैं, जिसके चलते ये मांग कम हो जाती है और कभी-कभी मांग एक सौ पचासी, एक सौ नवासी के लगभग पहुंच जाती है। पर यही मांग जब गर्मी में आती है तो ये मांग लगभग लगभग 200 तक पहुंच जाती है। 200 गीगावाट हमारे देश में एक दिन की बिजली की जरूरत।
और इस समय जो बिजली का जरूरत चल रही है वो चल रही है 207 और 210 गीगावाट। यानी आपको अब इसको व्यवस्थित करना पड़ेगा अगर आपको मांग पूरी करनी है। और इतनी जो मांग है वो किस तरह व्यवस्थित हो पाएगी, मैंने आपको बताया कि अकेले कोयले के विकल्प पर आप निर्भर नहीं हो सकते हैं। देखिए, ठीकरा केंद्र राज्यों को फोड़े या राज्य केंद्र को फोड़े, ठीकरा फोड़ने से यहाँ पर काम नहीं चलेगा। अगर यहाँ पर आपको कुछ बेहतर करना है, आपको बिजली की समस्या का समाधान करना है, तो आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें बदलनी पड़ेंगी, निर्भरता बदलनी पड़ेगी, उपाय करने होंगे और साथ ही साथ यहाँ पर आपको कुछ विकल्पों पर ध्यान देना होगा। अगर हम चाहते हैं कि देश में ऊर्जा की जो ज़रूरत है, जो बिजली की ज़रूरत है, वो बेहतर हो पाए, उसके लिए हमें एक ढांचा बनाना पड़ेगा। अभी होता क्या है कि अधिकांश बिजली औद्योगिक क्षेत्र में चली जाती है और जो घरेलू क्षेत्र में उसको बिजली मिल नहीं पाती है। कहा जाता है कि औद्योगिक क्षेत्र में भाई उनको ज़रूरत है, कैसे अपना व्यवसाय करें, कैसे उत्पादन करेंगे, और घरेलू बिजली के बिना काम नहीं चल सकता, उनको भी पूरी मांग चाहिए। तो यहाँ पर सबसे बड़ी जो दिक्कत है वो औद्योगिक और घरेलू क्षेत्र में है। और साथ ही साथ लगातार बिजली चोरी भी इसकी अहम समस्या है कि बिजली चोरी होती है तो अधिकांश बिजली जो कि जिसका कोई पैमाना नहीं होता है, ना वो औद्योगिक क्षेत्र में जा रही है और ना वो घरेलू क्षेत्र में जा रही है, वो चोरी के माध्यम से उपयोग हो रही है। और उपयोग कौन कर रहा है इनका? उपयोग उनका कर रहे हैं औद्योगिक क्षेत्र भी उपयोग कर रहा है और घरेलू क्षेत्र में उपयोग कर रहा है। यानी मेरा कहने का अर्थ है जो बिजली चोर है वो औद्योगिक व्यवसाय में भी है और साथ ही साथ घरेलू व्यवस्थाओं में ही है, यानी घर में भी रहते हैं और वो बड़ी बड़ी कंपनियां भी खोले हैं, वहां पर चोरी भी हो रही है, जिसके चलते लगातार जो ऊर्जा का ह्रास होता है उत्पादन के हिसाब से वो कम होता जाता है और बिजली मिल नहीं पाती है। तो यहाँ पर जो बिजली चोरी के लिए हम अभियान चलाते हैं, एफआईआर कराते हैं, व्यवस्थाएं कराते हैं, दल निकलते हैं, सघन दल निकलते हैं, सजल दल निकलते हैं, पर उनका केवल और केवल कुछ एरिया तक सीमित रहता है। बड़े बड़े बिजली चोर अभी भी देश में मौजूद हैं, जिन तरफ ध्यान ही नहीं पाते हैं। जो बड़ी बड़ी कंपनियां चला रहे हैं और कम किलोवाट के हिसाब से मीटर लगाए हुए लगातार बिजली चोरी हो रही है और जिसका खामियाजा भुगत रही है आम जनता इस प्रचंड गर्मी में। और ऐसे ही कुछ घरेलू चोर भी है, घरेलू जो घरेलू बिजली इस्तेमाल करते हैं, जो गली मोहल्लों में हैं और उन तक पहुंच नहीं पा रहा है सचल दल, वो लगातार आराम से बिजली चोरी करते हैं।
इलेक्ट्रॉनिक मीटर लग चुके हैं, मैं मानता हूं, उसके बावजूद लगातार बिजली चोरी भी होती है और कहीं ना कहीं इसमें विभाग के लोग भी मिले रहते हैं। उनको महीना पहुंचता रहता है, वो लगातार आराम से वहां जांच करने जाते हैं और जांच के नाम पर केवल खाना पूर्ति होती है और खामियाजा भुगतती है वो जनता जो लगातार सही मायने से, सही दर से, सही टाइम से अपना बिजली बिल को अदा कर रही है। ये उस जनता की बात कर रहे हैं। तो यानी अगर वो कस्टमर है तो वास्तव में वो कष्ट से मर रहा है और जो मजा ले रहे हैं वो विभाग के लोग और जो मिला जुला जो चोर समुदाय है, जो कि अब चोर समुदाय ही वो मैं बोलूँगा अपने इस लहजे में, क्योंकि वो बिजली चोरी भी करते हैं और फिर साठगांठ के चलते उनके जो बिल भी कम हो जाते हैं, कोई ध्यान भी नहीं देता है और जनता इसका नुकसान उठा रही है। और साथ ही साथ तमाम पुराने बिल, जाने कितने लाखों करोड़ों बिल बाकी होंगे, उनसे वसूल नहीं किए जा रहे हैं। एफआईआर होती है, कोर्ट में मुकदमा चलता है और वही होता है धाक के तीन पात, और वो प्रक्रिया चलती रहती है और सालों बाद फैसला आता है और आता भी है तो केवल और केवल बहुत कम समन शुल्क भर के वो उस मामले से बरी हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो भी दरें हैं, जो भी बिल है, उसका भी भुगतान होना जरूरी है, तभी व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाया जा सकता है। अगर आप चाहते हैं कि व्यवस्था कैसे बेहतर रहे, अगर आप चाहते हैं कि चीज़ें दुरुस्त हो, अगर आप चाहते हैं तो बिजली का बिल का भुगतान ही बहुत ज़रूरी है और समय से भुगतान है। और मैंने कहा देश की बड़ी आबादी बिजली का भुल जो बिल है वो सही समय से सही दर से भुगतान कर देती है, पर जो बाकी लोग हैं उनके पास बड़ी संख्या में बिजली का बिल अभी भी देना बाकी है। बड़ी संख्या में लाखों का बिजली बिल, करोड़ों का बिजली बिल बकाया है, जिसको बिजली विभाग वसूली नहीं पा, कर पा रहा है, जिसके चलते हम आपूर्ति भी हमारी बाधित हो रही है। हम ठीकरा तो फोड़ते हैं कि बिजली मंत्रालय ऐसा कर रहा है और लोग नहीं कर रहा, अधिकारी नहीं कर रहा है, पर कहीं ना कहीं जनता की भी ये कर्तव्य है, जनता का भी ये कर्तव्य है साफ तौर पे कि अगर आप बिजली का उपयोग कर रहे हैं तो आपको उसके लिए भुगतान भी करना जरूरी है, वो भी समय पर। और जिस तरह से चीज़ें खराब हो रही हैं उससे एक बात तो स्पष्ट होती है कि अगर बिजली संकट है और बिजली संकट से हमको निजात पानी है तो हमको विकल्प भी तलाशने होंगे। जी हाँ, मैं आपको बात करूं, अगर विकल्प की बात करें तो यहाँ पर हाइड्रो एनर्जी, यहाँ पर सौर ऊर्जा की बात हम करते हैं, पर कितने सौर ऊर्जा संयंत्र लगे हैं? अगर हम बात करें तो देश में लगभग लगभग सौ ऊर्जा बड़े संयंत्र लगे हैं, जिसमें तमिलनाडु के कामुती में सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र लगा हुआ है, बड़ा। और ये सौर ऊर्जा संयंत्र विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र है।
अच्छी बात है, पर ये तमिलनाडु में लगा रहा है और कहाँ बिजली इसकी जा रही है वो अपनी व्यवस्था है। इसके बाद कहा जा रहा है कि मध्य प्रदेश के रीवा जिले में भी देश का सबसे बड़ा, यानी तमिलनाडु की कामुती से भी बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र लगने लग चुका है और वहां पर अभी फिलहाल एक सौ छप्पन मेगावाट के लगभग बिजली बन रही है। उस सौर ऊर्जा का संयंत्र में लगातार काम चल रहा है और आगे जाकर ये 750 मेगावाट बिजली का उत्पादन करेगा, विश्व का सबसे बड़ा और साथ ही साथ देश का सबसे बड़ा। और बिजली उत्पादन में भारत बहुत आगे है, ऐसा नहीं है भाई आबादी के हिसाब से आगे होना ही पड़ेगा, नहीं तो जनता की जरूरतों को पूरा नहीं कर पाएंगे। और अगर विश्व में स्थान देखें तो भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा बिजली उत्पादक करने वाला देश है। पर यहाँ पर विकल्प पर भी ध्यान देना बहुत आवश्यक है। मैंने आपको कहा कि सौर ऊर्जा संयंत्र लग रहे हैं, पर अगर हम इन सौर ऊर्जा संयंत्रों को घर घर लगाएं, व्यवस्था कराएं, प्रचार हो, प्रसार हो, और इन प्रचार प्रसार के माध्यम से हम घर घर सौर ऊर्जा संयंत्र लगा सकते हैं और जिससे जो आम जरूरतें हैं बिजली की वो पूरी कर सकेंगे। हमको बहुत कुछ उन सरकार पर इसके लिए निर्भर नहीं होना पड़ेगा। भारतीय उपमहाद्वीप में अगर बात करें तो उत्तर भारत की बात करें तो यहाँ पर साल में दस महीने प्रचंड गर्मी रहती है, गर्मी उमस का माहौल होता है, यानी जो सूर्य है वो लगभग लगभग दस महीने अपनी गर्मी देता है और रोशनी देता है, और सौर ऊर्जा इसी से चलती है, इसी से उत्सर्जित होती है और इसी से संग्रहित होती है। तो दो महीने सर्दी का माहौल रहता है, माहौल रहता है और उसमें भी आप देखते हैं कि कई बार कोहरा रहता है पर कई बार धूप निकल आती है। हालांकि धूप पर्याप्त है नहीं है वो तो सौर ऊर्जा के जो आपने पैनल लगाया उस पर निर्भर करेगा। पर अगर हम दक्षिण की तरफ जाते हैं, मुंबई की तरफ जाते हैं, महाराष्ट्र की तरफ जाते हैं, केरल तमिलनाडु की तरफ जाते हैं, तो मैं आपको बताऊं कि वहां पर तो बारह महीने गर्मी रहती है। वहां तो बारह महीने सूर्य भगवान का जो है निकलते हैं, सूर्य चमकता रहता है, वहां पर गर्मी का माहौल रहता है और लगातार वहां पर गर्मी रहती है और वहां पर इस सौर ऊर्जा संयंत्र बहुत अच्छे काम करेंगे। जैसे तमिलनाडु में मैंने बताया, तमिलनाडु के कामुती में सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र लगा हुआ है और चल रहा है। मध्य प्रदेश के रीवा में शुरुआत हो गई है, एक सौ छप्पन मेगावाट दे रहा है। आगे जाके जब ये सात सौ पचास मेगावाट बिजली उत्सर्जित करेगा, उत्पादन करेगा, तब ये विश्व का और भारत का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र बन जाएगा। तो मैं जो चर्चा का मेरा प्रश्न था वो चर्चा का प्रश्न था कि हम घर घर सौर ऊर्जा पैनल को क्यों नहीं प्रचार प्रसार करते, गिने चुने हैं, और साथ ही साथ जहां बिजली का सबसे ज्यादा जरूरत होती है, मैंने बताया कि औद्योगिक और घरेलू। अगर जो औद्योगिक प्लांट है, व्यवसायिक केंद्र हैं, कंपनियां हैं, फैक्ट्रियां हैं, वो अपने स्वयं के सोलर संयंत्र क्यों नहीं लगाते हैं? अगर वो स्वयं के सोलर संयंत्र लगाएंगे, बड़े बड़े सोलर संयंत्र अगर लगा के रखेंगे, तो मेरा मानना यह है कि आधी बिजली की जो जरूरत है उनकी सौर ऊर्जा संयंत्र से पूरी हो जाएगी, जिससे उनको केवल आधी ही बिजली की जरूरत पड़ेगी, जो आधी बिजली सरकार द्वारा उनको उचित दर पर दे दी जाएगी। तो सबसे बड़ी समस्या का समाधान वहां पर हो सकता है। इसके लिए सरकार को सारी जो भी फैक्ट्रियां हैं, बड़ी फैक्ट्री, उनको कहना चाहिए कि आप सौर ऊर्जा को प्रमोट करें, आप हाइड्रो एनर्जी को प्रमोट करें, जिससे कि आपकी जो बिजली की ज़रूरत है वो आधे से ज़्यादा सौर ऊर्जा के माध्यम से निकल जाए और आधी बिजली आप हमसे ले सकते हैं, हम आपको दे देंगे, जिससे जो औद्योगिक क्षेत्र में बिजली जाती है उसकी हम आधी बचत कर सकेंगे और ये हमारे अन्य क्षेत्रों में काम आएगी, क्योंकि बिजली के बिना तो संभव ही नहीं है। चाहे मेट्रो चलाइए, चाहे व्यवसायीकरण चलाइए, चाहे कॉम्प्लेक्स चलाइए, चाहे जो भी बड़ी गतिविधियाँ हो या बड़े संयंत्र हो या बड़े बड़े प्लांट हो, उनको बिना बिजली के चलाना संभव नहीं है। तो औद्योगिक जो लोग हैं या औद्योगिक क्षेत्र के लोग हैं या जो औद्योगिक केंद्र है हमारा, उस केंद्रों को कहा जाए कि आप अपनी बिजली का आधा उत्पादन स्वयं करें और ये नियमावली बनाई जाए बाकायदा कि आपको अपने फैक्ट्री में सोलर ऊर्जा का पैनल लगाना, जिससे कि आपको आधी बिजली आप स्वयं उत्पादन कर सकें। कम से कम अगर आधी बिजली उत्पादन कर लेंगे तो आधा बिजली का ही जरूरत पड़ेगी। और साथ ही साथ अगर हम घरेलू व्यवस्था में वैसे कर दें कि घरेलू व्यवस्थाओं में अगर हम सौर ऊर्जा के छोटे छोटे पैनल लगवा सकते हैं छत पर, तो लगा सकते हैं। आज भी हम कई जगह देखते हैं सौर ऊर्जा पैनल लगे हैं। उत्तर मैं उत्तर प्रदेश राजधानी लखनऊ की बात करूँगा, जहाँ पर कई बड़े अस्पताल हैं जहाँ पर सौर ऊर्जा पैनल लगे हुए हैं और उन अस्पताल की आधे से ज़्यादा बिजली सौर ऊर्जा पैनल से आ रही है। हाँ, सर्दियों में थोड़ी दिक्कत होती है, पर गर्मियों में और सर्दियों में वो मांग पूरी हो जाती है, क्योंकि सर्दियों में बिजली की उत्पादन या मांग इतनी ज़्यादा नहीं होती है। और सोलर प्लांट लगाने के लिए सरकार जोर ही नहीं दे रही है, तो यहाँ पर जोर देने की जरूरत है। बिना जोर दिए हुए आप उन विकल्पों पर काम किए बिना आप बिजली की मांग को पूरा नहीं कर सकते। मैंने आपको कहा कि कई बड़े संस्थान सौर ऊर्जा पैनल लगाए हुए हैं और वो आधी बिजली अपना खुद यूज कर रहे हैं सौर ऊर्जा के माध्यम से, और आधी बिजली अगर वो मांगते हैं तो उनको सरकार दे रही है। और ऐसी ही व्यवस्था आपको घरेलू स्तर पर भी करनी पड़ेगी। आपको घर घर पैनल लगाने पड़ेंगे। अगर घर घर पैनल आप लग जाएंगे तो निश्चित रूप से पंखे और लाइट जैसी व्यवस्था के लिए तो सौर ऊर्जा की बिजली आपके लिए पर्याप्त है। और फिलहाल अगर सौर ऊर्जा की बात करें, संयंत्रों की बात करें, प्रचार प्रचार की बात करें या सोलर पैनल की बात करें, तो फिलहाल ये महानगरों में व्यवस्था है।
ऑन ग्रिड पर, यानी आप सौर ऊर्जा की जो बिजली लेंगे और वो उपयोग करेंगे, देंगे, तो उसके एवज में आपको जो ऊर्जा आपको कोयले से बन के मिल रही है उस ऊर्जा का उपयोग कर सकते हैं। और सरकार इसमें सब्सिडी भी दे रही है, सब्सिडी दे रही है, पर इस योजना का प्रचार प्रसार नहीं हो रहा है। अभी भी आप देखिए तो आपको घर घर जो जो ऊर्जा चल रही है वही चल रही है ऊर्जा, पारंपरिक ऊर्जा चल रही है थर्मल पावर प्लांट वाली। पर अगर हम चाहते हैं कि सौर ऊर्जा भी चले तो इसके लिए व्यापक प्रचार प्रसार जरूरी है। आप व्यापक प्रचार प्रसार केवल अगर हम बात करें तो महानगरों के 10 से 15 परसेंट घरों में ही सौर ऊर्जा लगी हुई है, जो कि समाधान नहीं है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की आबादी, चाहे मध्य प्रदेश की आबादी, चाहे पंजाब की आबादी, चाहे हरियाणा की आबादी, चाहे महाराष्ट्र की आबादी, वो आबादी जिनके लिए हमको विकल्प बेहतर करने होंगे। और बेहतर विकल्प मैंने आपको बताया हाइड्रो एनर्जी, सौर ऊर्जा से बेहतर बड़ा विकल्प कोई है नहीं, क्योंकि भारतीय उपमहाद्वीप में मैंने आपको बताया कि 10 से 11 महीने गर्मी रहती है, एक या डेढ़ महीने ही सर्दी पड़ती है, कोहरे का माहौल रहता है। उस माहौल के चलते ही केवल सौर ऊर्जा की दिक्कत हो सकती है, बाकी 10 महीने आपको सौर ऊर्जा में कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हमको सरकार को यहाँ पर व्यापक प्रचार प्रसार करना पड़ेगा और विकल्प के माध्यम से, और विकल्प के माध्यम से आपको इन चीजों को समझना पड़ेगा कि बिजली संकट हमारा खुद का बनाया हुआ है। हमको चोरी रोकनी होगी, हमको समय पे भुगतान करना होगा, हमको व्यवस्थाएं देखनी होगी, हमको विकल्पों पे काम करना होगा, हमको समाधान स्वयं खोजना होगा। अगर हम चाहते हैं कि समाधान हो, बिजली संकट आगे ना बढ़े, तो सरकार को कोसने से ज़्यादा अच्छा है हम विकल्पों पर विचार करें। हम जानें, हम जानें कि हमको विचार किस तरह करना है, हमको सौर ऊर्जा संयंत्र किस तरह लगाना है, हमको कैसे उसका उपयोग करना है, इसके और हम सब मिलकर ही ये व्यवस्था को सुधार सकते हैं। केवल सरकार को कोसना, राज्य सरकार केंद्र को, केंद्र को कोसे और केंद्र सरकार राज्यों को कोसे और जनता दोनों को कोसे, तो इनसे बेहतर तो ये है कि हम विकल्पों पर ध्यान दें और नए भारत की संकल्पना के साथ सौर ऊर्जा को प्रमोट करें, क्योंकि सौर ऊर्जा वो ऊर्जा है जो कभी खत्म नहीं होने वाली है। सौर ऊर्जा यानी अनंत ऊर्जा, और महानगरों में इसका विस्तार भी है और विश्व के कई बड़े देश सौर ऊर्जा से संयंत्र पर निर्भर हैं और बेहतर बिजली के हिसाब से उनके यहाँ लगातार बिजली बिजली के उत्पादन भी हो रहा है और मांग भी पूरी हो रही है, और वो हमसे बेहतर तकनीक का उपयोग कर रहे हैं। उनके बड़े-बड़े औद्योगिक क्षेत्र सौर ऊर्जा के माध्यम से चलाए जा रहे हैं। तो यहाँ पर हमको लड़ना नहीं है, हमको कोसना नहीं है, हमको प्रदर्शन नहीं करना है और हमको यहाँ पर किसी के सिर ठीकरा नहीं फोड़ना है। यहाँ पर हमको हम हमको व्यापक प्रचार प्रसार करना है और साथ ही साथ बिजली की बचत भी करनी है। जैसे लगातार पेट्रोल और डीजल की बचत करते हैं, लगातार महंगा हो रहा है, तो हमको ये भी सोचना है कि ऊर्जा के स्रोत भी सीमित है और इसकी हमको बचत करनी है, क्योंकि अगर हम बिजली की बचत भी करेंगे तो निश्चित रूप से इसकी मांग पर कुछ प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि जब हम बचत करते हैं तो कहीं ना कहीं मांग और रिक्वायरमेंट जो होती है वो उत्पादन के लमसम लमसम बराबर आ जाती है और सभी को बिजली यहाँ मिलती रहती है। तो यहाँ पर अगर बिजली समस्या का समाधान करना है तो हमको विकल्प भी पे भी काम करना पड़ेगा, सौर ऊर्जा संयंत्र भी लगाने पड़ेंगे, हाइड्रो एनर्जी भी समझनी पड़ेगी, औद्योगिक क्षेत्रों को अपने सौर ऊर्जा पैनल भी लगाने पड़ेंगे, घरेलू सौर ऊर्जा पैनल भी लगाने पड़ेंगे, तभी बिजली संकट का स्थायी समाधान हो सकेगा। केवल कोयले की आपूर्ति पर आप निर्धारित होकर बिजली संकट का समाधान नहीं कर सकते हैं, क्योंकि गर्मी लगातार बढ़नी है, क्योंकि जैसा पर्यावरण चल रहा है उसके हिसाब से आने वाला समय और प्रचंड गर्मी से आम जनता को रूबरू कराएगा। और जनता अगर इस गर्मी से अपने आप को सुरक्षित रखना चाहती है तो उसको विकल्पों पर ध्यान देना पड़ेगा। बिजली के विकल्प कौन हो सकते हैं और कैसे हम बिजली बचाकर और कैसे सौर ऊर्जा के माध्यम से बिजली उत्पादन कर अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। तो आज की चर्चा में इतना ही, मुझे अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।